हमारे YouTube channel GK with me में। जैसा कि आपको पता है, हमने Haryana GK की एक सीरीज स्टार्ट की है, तो आज की क्लास हम शुरू करते हैं। आज की क्लास का पहला प्रश्न, 26 मार्च को मनोहर लाल खट्टर के द्वारा कौन से गांव का नाटक दास्तान ए रोहनात देखा गया है? तो कौन सा नाटक देखा गया है? नाटक दास्तान ए रोहनात। जैसा कि आपको नाम से ही पता लग रहा है, दास्तान ए रोहनात, तो कौन से गांव के बारे में है? तो किसके बारे में देखा गया है? रोहनात गांव के बारे में देखा गया है। कल के दिन ही मनोहर लाल खट्टर के द्वारा ये नाटक हिसार में देखा गया है। और जो ये नाटक है, इसकी विशेष मतलब इसकी ये विशेषता है कि जो रोहनात गांव है वो उस वहाँ के लोगों ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में बहुत अधिक योगदान दिया था। और ऐसा माना जाता है कि जब देश आज़ाद हो गया उसके बाद भी रोहनात जो गांव है उसको आज़ादी नहीं मिली। मतलब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में इसने अपना बहुत बड़ा योगदान दिया था और यहाँ के बहुत से लोग जो थे वो शहीद भी हुए। तो इसी में इसी और यहाँ पर आज़ादी के बाद कभी झंडा भी नहीं फहराया गया। तो ये जो यहाँ पर झंडा फहराया गया था वो मनोहर लाल खट्टर जी के द्वारा 2018 में झंडा फहराया गया था। इसलिए जो रोहनात गांव है इसकी अपने आप में ही एक विशेषता है और मनोहर लाल खट्टर जी के द्वारा ये नाटक देखा गया है। क्या नाम है नाटक का? दास्तान ए रोहनात। ठीक है, इसके बाद है हमारे पास, हाल ही में हरियाणा के व्यावसायिक उड्डयन क्षेत्र की प्रशंसा किस समिट में की गई है? जो हरियाणा का व्यावसायिक उड्डयन क्षेत्र है उसकी जो प्रशंसा है वो कहाँ की गई है, कौन से समिट में की गई है? तो वो आपकी की गई है विंग्स इंटर इंडिया 2020 इंटरनेशनल। कहाँ की गई है? विंग्स इंडिया 2020 इंटरनेशनल में क्या की गई है? हरियाणा के व्यावसायिक उड्डयन जो क्षेत्र हैं, जो उड्डयन क्षेत्र में हमारा हरियाणा आगे बढ़ रहा है, जैसा कि हिसार में एयरपोर्ट बना है, उन सब में जो हमारा हरियाणा है वो प्रगति पर है, तो उसके लिए हमारी क्या हुई है, प्रशंसा हुई है। और वो ये जो समिट था कहाँ आयोजित किया गया था? हैदराबाद में। और इसमें कौन गए थे? हमारे जो डिप्टी सीएम है दुष्यंत चौटाला जी इसमें गए थे। कहाँ पर? विंग्स इंडिया 2020 इंटरनेशनल में। ठीक है, इसके बाद आता है हरियाणा सरकार के द्वारा ग्राम संरक्षक योजना किससे संबंधित है? जो ग्राम संरक्षक योजना है वह किससे संबंध रखती है? अभी हरियाणा सरकार के द्वारा एक जो योजना है वो शुरू की गई है, इसका नाम क्या है? ग्राम संरक्षक योजना। तो वो किस क्षेत्र से संबंधित है? छोटे नगरों को गांव लेने से, गांव को गोद ले लेने से, या गांव के स्कूलों को गोद ले लेने से? तो किससे संबंधित है? गांव को गोद ले लेने से ये जो स्कीम है, ये जो योजना है, ये संबंधित है। जैसा कि आपको पता है पहले एक योजना शुरू की गई थी आदर्श ग्राम योजना, उसमें जो अलग अलग एमपी थे, एमएलए थे, वो क्या लेते थे? गाँव को गोद ले लेते थे। लेकिन जो ये योजना है ये किसके द्वारा गोद ली जाएगी? जो भी रिटायर्ड क्या है एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर्स हैं, जैसे आईएएस है रिटायर्ड, रिटायर्ड आईएफएस है, मतलब जितने भी एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस आती हैं उनके द्वारा क्या ली जाएगी, ये जो गांव है वो गोद लिए जाएंगे। ठीक है, इसमें ये क्या करेंगे, मतलब जितने भी गांव के विकास कार्य हैं उनमें ये ध्यान देंगे। ठीक है, या फिर इसके बाद है Haryana के नए मुख्य सूचना आयुक्त कौन बने हैं? जो हरियाणा है, हरियाणा के नए मुख्य सूचना आयुक्त कौन बने हैं? हाल ही में हरियाणा सरकार ने क्या बनाए हैं? हरियाणा के नए मुख्य सूचना आयुक्त नियुक्त किए हैं। तो उनका नाम क्या है? वो है विजय वर्धन। कौन है? विजय वर्धन। ये क्या है? आपके एक रिटायर्ड ऑफिसर हैं, रिटायर्ड आईएएस रैंक के अधिकारी हैं। कौन? विजय वर्धन जी। और इन्हें क्या बनाया गया? हरियाणा के नए मुख्य सूचना आयुक्त बनाया गया है। ठीक है, इसके बाद में है ये सतवीर सिंह फूलिया। जैसा कि आपको ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, सतवीर सिंह फूलिया, ये भी इन्होंने भी इनके साथ में ही शपथ ली है। ये क्या बने हरियाणा के? ये हरियाणा के सूचना आयुक्त बने हैं, जो विजयवर्धन जी के अंडर काम करेंगे। यानी कि जो विजयवर्धन जी हैं वो क्या है? मुख्य सूचना आयुक्त हैं। और सतवीर सिंह फूलिया क्या है? सूचना आयुक्त हैं। इन दोनों को हरियाणा सरकार के द्वारा नियुक्त किया गया। और इन दोनों को शपथ किसने दिलाई है? इन्हें शपथ दिलाई है हमारे हरियाणा के सीएम ने, यानी कि हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर के द्वारा इन्हें शपथ दिलाई गई है। और इन्हें इनकी जो नियुक्ति है वो किसके द्वारा की गई है? इनकी नियुक्ति की है हमारे राज्यपाल ने। ठीक है, इसके बाद में है हरियाणा राज्य में कितने वेलनेस सेंटर बनाए गए हैं? तो जो हरियाणा है वहां पर कितने वेलनेस सेंटर बनेंगे? वेलनेस सेंटर मतलब उन किस देखभाल के लिए जो सेंटर है वो कितने बनाए जाएंगे? तो यहाँ पर कितने सेंटर बनेंगे? टोटल 2000, यानी कि 2000 सेंटर टोटल बनाए जाएंगे। इसमें कौन कौन होगा? इसमें एक योगा टीचर होगा, एक डॉक्टर होगा। क्या होगा? एक डॉक्टर इसमें होगा, एक क्या होगा? एक योगा टीचर होगा। ठीक है, और एक कौन होगा? एक डाइटिशियन होगा, मतलब जो डाइट वगैरह का ध्यान रखेगा। ठीक है, तो ये तीन लोगों को यहाँ पर रखा जाएगा। और कितने सेंटर बनाए जाएंगे हरियाणा में? वेलनेस सेंटर बनाए जाएंगे 2000। मुख्यमंत्री ने कौन से विश्वविद्यालय में डॉक्टर मंगलसेन कृषि विज्ञान म्यूजियम का उद्घाटन किया है? तो जो डॉक्टर मंगलसेन कृषि विज्ञान म्यूजियम है उसका उद्घाटन कहाँ किया गया है? वो किया गया आपका हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय में। कहाँ किया गया है? हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय में। जो आपकी हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय है वो है आपकी हिसार में, यानी कि H A U, Haryana agriculture university. ठीक है, एच ए यू कहाँ है आपकी? हिसार में। एच ए यू कब बनी थी? एच ए यू बनी थी आपकी 1970 में। ये कई बार आपके पेपर में पूछ लिया जाता है कि जो एच ए यू है वो कहाँ है और वो कब बनाई गई थी। तो कब बनी थी आपकी? 1970 में एच ए यू बनाई गई थी। ठीक है, अब इसका पूरा नाम क्या है? हरियाणा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी का पूरा नाम है Chaudhary Charan Singh C C S H A U. क्या है इसका पूरा नाम? C C S H A U इस यूनिवर्सिटी का पूरा नाम है। और इसका सी सी एस का मतलब Chaudhary Charan Singh Haryana agriculture university. जो सी सी एस है वो कब ऐड किया गया था? 1991 में ये ऐड किया गया। कब ऐड किया गया? 1991 में इसको ऐड किया गया था। ठीक है, और ये बनी कब थी? 1970 में। और हरियाणा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी कहाँ है आपकी? हिसार में है। ठीक है, इसके बाद है हमारे पास सशक्त और समर्थ भारत बनाने में हरियाणा की कितनी बेटियों को वुमेन ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया है? ठीक है, तो हरियाणा की कितनी महिलाएं हैं जिन्हें कौन सा अवार्ड दिया गया है? वुमेन ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया अवार्ड दिया गया है। तो हरियाणा की सात महिलाएं ऐसी हैं जिसे क्या, जिन्हें क्या दिया गया है?
वुमेन ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया अवार्ड दिया गया है। टोटल कितनी महिलाएँ थी इसमें? टोटल 75 महिलाएँ थी। किसकी? इंडिया की टोटल 75 महिलाएँ थी, जिसमें से सात महिलाएँ कहाँ की हैं? हमारे हरियाणा से बिलोंग करती हैं, ठीक है। और ये जो रिपोर्ट है ये नीति आयोग ने दी है, यानी कि ये जो सम्मान है नीति आयोग के द्वारा दिया गया है। इसमें जैसे नीतू यादव हैं, सुप्रिया पोल हैं, भूटिया मदान जी हैं, ऐ सात टोटल सेवन महिलाएँ हैं जिन्हें ये अवार्ड दिया गया है। इसके बाद है 15 अगस्त 2022 तक कौन सा नाटक हर जिले में आयोजित किया जाएगा? तो अभी हरियाणा सरकार के द्वारा ये घोषणा की गई है, कल के दिन ही ये घोषणा हुई है कि 15 अगस्त 2022 तक, यानी कि जो अभी हम पिचहत्तरवां क्या मना रहे हैं, स्वतंत्रता दिवस मना रहे हैं, उसे अमृत महोत्सव का नाम दिया गया है। तो जो आगे आने वाला समय है उसमें जब तक कि 15 अगस्त नहीं आ जाता तब तक हर जिले में कौन से नाटक का आयोजन कर दिया जाएगा। तो कौन सा नाटक दिखाया जाएगा? दास्तान ए रोहनात, मतलब हर जिले में आयोजित किया जाएगा, हर जिले के लोगों को ये नाटक दिखाया जाएगा। रोहनात अभी मैंने आपको बताया था कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में इस गाँव के लोगों का बहुत अधिक महत्वपूर्ण योगदान रहा, ठीक है। इसके बाद है हरियाणा सरकार द्वारा गर्भवती महिलाओं के लिए कौन सी बस चलाई गई है? तो जो हरियाणा सरकार है, यानी कि गर्भवती महिलाओं को किसी प्रकार की कोई तकलीफ ना हो, उनके लिए कौन सी बस है? तो उनके लिए बस चलाई गई है अटल जननी बस सेवा। कौन सी बस चलाई हरियाणा सरकार ने? अटल जननी बस सेवा। इसके बाद हमारे पास है हरियाणा के लिए, हरियाणा के किस जेल में बंदियों के लिए रेडियो स्टेशन शुरू किया गया है? यानी कि अब जो जेल जेल में जो बंदी हैं उनके लिए रेडियो स्टेशन बनेगा, तो वो कौन सी जेल में शुरू किया गया है? वो शुरू किया गया आपका कुरुक्षेत्र में। कहाँ किया गया है? कुरुक्षेत्र की जेल में से शुरू किया गया है, ठीक है। ये जो इसका <clears throat> इसका जो शुभारंभ है वो किसके द्वारा किया गया है, यानी कि इसका उद्घाटन किसने किया है? वो क्या आपका बी एस वालिया ने। किसने किया है? बी एस वालिया ने। किसने किया है? बी एस वालिया जी के द्वारा इसका उद्घाटन शुभारंभ जो है वो किया गया है, ठीक है। और रेडियो जो कि जो भी कुरुक्षेत्र में बनेगी इसका उद्घाटन किसने किया है? बी एस वालिया ने किया है। और ये किसके लिए बनाया गया है? कुरुक्षेत्र में जो जेल है वहाँ बंदी है उनके लिए बनाया गया है। अब इसके बाद है हरियाणा के कौन से मंत्री ग्लोबल इन्वेस्टर ग्रोथ समिट में हिस्सा लेंगे? तो हरियाणा के कौन से मंत्री हैं जो कहाँ जाएंगे? ग्लोबल इन्वेस्टर ग्रोथ समिट में जाएंगे? तो वो है आपके अनिल विज। कौन है? अनिल विज गए हुए हैं, यानी कि ये ट्वेंटी सेवन मार्च सेवन मार्च तक वहीं पर रहेंगे। और ये कहाँ पर आयोजित की गई है, किसने बुलाया है इन्हें? इन्हें बुलाया है दुबई के एक रईस परिवार के हैं जिन, जिनका नाम है राशिद अली। क्या नाम है? राशिद अली। उन्होंने जो हमारे गृह मंत्री है अनिल विज, उन्हें यहाँ पर बुलाया है। कहाँ पर? ग्लोबल इन्वेस्टर ग्रोथ समिट में। ये कहाँ आयोजित की गई है? संयुक्त राज्य अमीरात में, ठीक है। इसके बाद हमारे पास है हरियाणा के पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित ओम प्रकाश गांधी कौन से जिले से हैं? तो जो हमारे हरियाणा के ओम प्रकाश गांधी जी हैं, इन्हें कौन सा पुरस्कार दिया गया हरियाणा सरकार हरियाणा की तरफ से है, इन्हें भारत सरकार के द्वारा कौन सा पुरस्कार मिला है? पद्मश्री। और ये कौन से जिले से हैं? कौन? ओम प्रकाश गांधी। ये हमारे यमुनानगर से है। कहाँ से है? यमुनानगर से ये बिलोंग करते हैं।
और इनका नाम क्या है? ओम प्रकाश गांधी। इन्हें कौन सा प्राइज मिला है? पद्मश्री। इन्होंने क्या काम किया है जिसके लिए इन्हें पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? इन्होंने जो स्त्री शिक्षा है उसको बढ़ावा दिया है। स्त्रियों की शिक्षा के लिए इन्होंने बहुत अधिक काम किया है। गुर्जर कन्या महाविद्यालय की इन्होंने स्थापना भी की है। तो इसलिए क्या मिला इन्हें? पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो आज की क्लास हमारी यहीं खत्म होती है। आई होप आपको मेरी क्लास पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी जो ये करंट अफेयर के नोट्स चाहिए हैं तो आप हमें Instagram पर फॉलो कर सकते हैं। Instagram का लिंक आपको बायो में मिल जाएगा और वहाँ पर आपको हमारे हैंड रिटन नोट्स भी प्रोवाइड कराए जाएंगे Haryana Current Affairs के। अगर आपको मेरी क्लास पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और मेरी वीडियो को शेयर करना भी ना भूलें। थैंक यू, धन्यवाद।